चलिए अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं और इसके विकल्प हैं और इसका सही विकल्प है ऑप्शन बी। अब हम इसका हल देखते हैं। आइए समांतर चतुर्भुज के सभी गुणों को याद करते हैं। मान लीजिए ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, तो पहला विकल्प सम्मुख भुजाओं और सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म बराबर है, अर्थात ए बी बराबर डी सी और ए डी बराबर बी सी और कोण ए बराबर कोण सी और कोण बी बराबर कोण डी। दूसरा, दोनों विकर्ण एक दूसरे को परस्पर समद्विभाजित करते हैं। यहाँ विकल्प ए में हमें दिया है कि आसन्न भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर होता है, अर्थात डीसी बराबर बीसी, लेकिन समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाएं बराबर होती है, न कि आसन्न भुजाएं, अतः विकल्प ए गलत है। चलिए अब हम विकल्प बी देखते हैं। विकल्प बी में हमें दिया है कि सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर होता है और हम जानते हैं कि यदि चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म बराबर होता है तो वह एक समांतर चतुर्भुज होता है, अतः विकल्प बी सही है। और विकल्प सी में हमें दिया है कि दोनों विकर्ण बराबर होते हैं। यह आवश्यक है कि प्रत्येक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण आपस में बराबर हो। जब समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर होते हैं तो वह एक आयत होता है, अतः विकल्प सी गलत है। विकल्प डी में हमें दिया है कि आसन्न कोणों का एक युग्म बराबर होता है। यह आवश्यक नहीं है कि प्रत्येक समांतर चतुर्भुज के आसन्न कोण आपस में बराबर हो, अतः विकल्प डी गलत है।